दो ऑप्शन खुल के आते हैं कि आप सामान को return करना चाहते हैं या फिर exchange करना चाहते हैं। यदि आप सामान दोस्तों मैंने यहाँ पे मीशो से कोई order मंगा रखा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। इस order को हम return या फिर exchange करना चाहते हैं। जैसा आज के टाइम में पता ही आपको मीशो मतलब बहुत थर्ड क्लास का सामान भेज दे रहा है, तो हमें या तो order को return करना पड़ता है या फिर exchange करना पड़ता है। तो return और exchange क्या है, कैसे किया जाता है, सारा कुछ मैं आपको सिखाऊंगा। जैसे return का मतलब ये होता है कि आप सामान को वापस भेज के पैसा ले लीजिए, और exchange का मतलब होता है कि इसी सामने सामान के बदले कोई दूसरा नया सामान ले लीजिए इसी टाइप का। तो ये ऑप्शन होता है exchange या फिर return का। तो आइए दोनों तरीका बताऊंगा, वीडियो बहुत शानदार होगी, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो बिना किसी देर हम इस वीडियो में बढ़ेंगे आगे। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और आपको सिखाते हैं कि यदि सामान return करेंगे तो पैसा कैसे खाते में लेंगे या फिर exchange करेंगे तो कैसे सामान के बदले सामान लेंगे। कंप्लीट नॉलेज, कंप्लीट प्रोसेस आपको सिखाऊंगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं लाइव स्क्रीन पर। दोस्तों यहाँ पे हम चलते हैं मीशो ऐप में और यहाँ पे return exchange वाला जो हमारा प्रोसेस है उसके तरफ हम ध्यान देंगे और पूरा तरीका आपको बताना चाहूँगा, ठीक है। तो मैं आ गया हूँ यहाँ पर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और यहाँ पर एक ऑप्शन है माई order का। तो माई order में हम जाते हैं और माई order में जाने के बाद हमारा एक यहाँ पे जैकेट रिसीव हुआ है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देख पा रहे हैं आपका यहाँ पर लिखा आ रहा होगा return exchange, ऐसा लिखा हुआ आ रहा होगा, और मेरा है व्यू return रिक्वेस्ट, ठीक है। मेरा इसलिए आ रहा है कि मैंने एक बार return किया था फिर कैंसिल कर दिया था। तो ऐसा आप में लिखा होगा होगा यहाँ पे return एंड exchange, ठीक है। तो आपको यहाँ पे return एंड exchange पर ही क्लिक करना है हमारी तरह, ठीक है। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऐसा ऑप्शन आएगा आपके सामने, और जैसे रीज़न पूछेगा, रीज़न क्या है, और उसके बाद यहाँ पे फ़ोटो, दो फ़ोटो लगता है, जो आपका सामान है उसका दो फ़ोटो लगता है। तो हम जैसे return रिक्वेस्ट अगेन करेंगे, ऐसे आप में ऑप्शन आ जाएगा। return exchange पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप में ऐसे ही ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। आपको करना क्या होगा, जो दिक्कत आ रही है उस पर क्लिक करिए। जैसे मैं क्वालिटी इशू लेता हूँ, ठीक है, प्रॉब्लम है, पुअर क्वालिटी है तो मैं पुअर क्वालिटी ले लिया, ठीक है। और या तो आप दूसरा ऑप्शन भी ले सकते हैं, जैसे कि देखिए मैं जा रहा हूँ यहाँ पे, जैसे आगे बढ़ रहा हूँ तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ आइटम डिफरेंट प्रोडक्ट डिलीवर ले लेता हूँ, ठीक है। Same product but different size यह ले लेता हूँ। अब हमारे सामने दो ऑप्शन खुल के आते हैं कि आप सामान को return करना चाहते हैं या फिर exchange करना चाहते हैं। यदि आप सामान को बदले दूसरा सामान लेना चाहते हैं तो exchange पे क्लिक करिए, और क्या गलत साइज़ आपने चूज किया था वह दोबारा ले सकते हैं, जो सामान आएगा उसके लिए चूज किया जा रहा है, ठीक है, और सबमिट करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका exchange का रिक्वेस्ट लग जाएगा। लेकिन तो मैं दोस्तों यहाँ पे जैसे अगर return करना है तो return वाले ऑप्शन को चूज करूँगा, ठीक है। और जो प्रोडक्ट आपको return करना है ना उसका फ़ोटो लगता है, तो आप कैमरे से दो फ़ोटो पहले ही क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद फिर प्लस के आइकन पे जाएंगे और गैलरी में जाएंगे, ठीक है। और वहाँ पे हम प्रोडक्ट का दो फ़ोटो ले लेंगे। मैंने ऑलरेडी प्रोडक्ट का फ़ोटो क्लिक करके रखा है, तो मैं प्रोडक्ट के फ़ोटो को चूज करूँगा। यहाँ से आल वाले ऑप्शन पे हम जाते हैं और आल वाले ऑप्शन पे जाने के बाद हमारे मतलब डिवाइस के जितने भी सारे फ़ोटोज़ हैं सारे शो हो जाएंगे। और यहीं पर मैंने फ़ोटो अपना रखा है, तो यहाँ से दोनों फ़ोटो मैं ले लूँगा, ठीक है। दो फ़ोटो मिनिमम आपको लेना होगा। जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे प्रोडक्ट का मैंने दो फ़ोटो ले रखा है और ऐड किया, selected image, add selected image, ठीक है। और return पे मैंने क्लिक किया, सबमिट करूँगा, आगे बढ़ूँगा। यह पूछ रहे हैं जो पैसा आप लेना चाह रहे हो return वाला, वह कैसे लेंगे, यूपीआई में लेंगे या फिर बैंक में लेंगे। तो दोस्तों आप चाहें तो बैंक ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। बैंक, बैंक पे क्लिक करके ऐड बैंक अकाउंट पे जाइए, अपना एफएससी कोड डालिए, अकाउंट नंबर डालिए, दोबारा से अकाउंट नंबर डालिए, ठीक है। इन दोनों में अकाउंट नंबर भरना है, इसमें अपना नाम भरना है और वेरीफाई करा लेना है। वेरीफाई करा के ऐड कर लीजिएगा। ऐड जैसे करेंगे तो यहाँ पर आपका नाम के साथ बैंक अकाउंट दिखने लगेगा, उस पर आप क्लिक कर लीजिएगा। और आप चाहें गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम में मंगाना तो इस पर क्लिक करिएगा, ठीक है। और आपको चे यहाँ पे ऐसा ऑप्शन आएगा यूपीआई आईडी भरने का, तो आपके गूगल पे में यूपीआई आईडी होती है, फ़ोन पे सब में होती है, तो वह यूपीआई आईडी डाल के यहाँ पे आप अपडेट कर सकते हैं। और इस तरह से दोनों में से जिसमें चाहे उस ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। खैर मैं तो गूगल पे को ले रहा हूँ, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया, ठीक है, और कंटिन्यू कर लिया। और मेरा रिक्वेस्ट सबमिट हो गया, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है। मेरा return रिक्वेस्ट चला गया, बस हमारा कार्य हो गया। डिलीवरी बॉय आएगा, सामान पिकअप करेगा। पिकअप करने के मतलब यहाँ पे 24 घंटे बाद हमारा पैसा वापस आया था हमारे खाते में, ठीक ना। और आपको ये भी बताना चाहूँगा कि यदि आपने exchange किया है तो मीशो का सबसे अच्छी पॉलिसी यह हमको लगती है कि जब वो आपको जब नया वाला सामान रहेगा वो देंगे तब पुराना वाला सामान ले जाएंगे, यदि exchange किए हैं तब, तो यह काफ़ी अच्छा होता है। जानकारी अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों।